नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu Lohiya UP police GK mock test में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप जुड़ेंगे मेरे साथ और देखेंगे जो आज का मॉक टेस्ट है उसमें जीएस से संबंधित जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है उन्हें आप मेरे साथ मिलकर के हल करने का प्रयास करेंगे। तो देखते हैं जो आज के मॉक टेस्ट का प्रथम क्वेश्चन है वो आपके सामने है और आप सभी मिलकर के हल करने का प्रयास करेंगे। सभी प्रथम क्वेश्चन आपके सामने है, सदारंग व अदारंग किसके दरबारी कवि थे? चार ऑप्शन है, बहादुर शाह जफर, मोहम्मद शाह, आलमगीर सेकंड, शाह आलम सेकंड। इनमें से आपको बताना है किसके दरबारी कवि थे। बताएंगे सभी जी। सदारंग और अदारंग, सदारंग और अदारंग किसके दरबारी कवि थे? तो आंसर याद रखेंगे किसके दरबारी कवि हैं? मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह के दरबारी कवि थे। आप याद रखेंगे मोहम्मद शाह से आपको क्वेश्चन याद रखना है, मोहम्मद शाह तो मुगल वंश के शासक है मोहम्मद शाह। इसी के शासनकाल में एक ईरान देश का आक्रमणकारी आया था और इस आक्रमणकारी का नाम क्या था? नादिर शाह। नादिर शाह ये कौन से देश से आया था? ईरान देश से आया था नादिर शाह। नादिर शाह ने आपसे पूछा जाता है कि नादिर शाह के भारत आक्रमण के समय शासक कौन था? मोहम्मद शाह। इसी से आपका शाहजहां द्वारा बनाए गए तख्ते ताउस और कोहिनूर हीरा लूट करके नादिर शाह ईरान देश ले गया। तो क्वेश्चन आता है कि ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ईरान का नेपोलियन, ईरान का नेपोलियन अगर आपसे पूछा जा रहा है तो आप याद रखेंगे कौन है? नादिर शाह। क्लियर हो गया। नेक्स्ट लाइन आपसे पढ़ा होगा आपने क्वेश्चन, मुगल वंश का अंतिम सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। और बहादुर शाह जफर को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान दिल्ली से निर्वासित कर कहाँ भेज दिया गया था? इसे भेज दिया गया था आपका रंगून। आपने पढ़ा होगा रंगून भेज दिया गया। आप पढ़ते हैं जी, आपने पढ़ा है कि जो बक्सर का युद्ध हुआ है, बक्सर का युद्ध कौन सा युद्ध हुआ? बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध के समय मुगल वंश का शासक कौन था? बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ? सत्रह सौ चौसठ। इस समय मुगल वंश का शासक कौन था? शाह आलम सेकंड। और आपसे पूछा जाए प्लासी के युद्ध के समय कौन था? प्लासी का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन। इस समय शासक कौन था? इस समय शासक था आलमगीर सेकंड। तो इनको क्वेश्चन को भी याद रखेंगे। सदारंग और अदारंग आपसे पूछा था, तो सदारंग और अदारंग किसका दरबारी कवि था? मोहम्मद शाह। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, सिंचाई आयोग का गठन किसके समय में किया गया? चार ऑप्शन आपके सामने, Lord Wellesley, Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Lytton. इनमें से आपको बताने सिंचाई आयोग, सिंचाई आयोग का गठन किसके समय में किया गया? सिंचाई आयोग, सिंचाई आयोग आपको याद रखना ये किसके समय में किया गया? लॉर्ड कर्जन के समय में इसका गठन किया गया। लॉर्ड कर्जन के समय में, लॉर्ड कर्जन के समय में आपने पढ़े होंगे चार आयोग बनाए गए। कितने आयोग बनाए गए? चार आयोग बनाए गए। किसके समय में? लॉर्ड कर्जन के समय में चार आयोग बनाए गए। कौन कौन से आयोग है वो आप याद रखेंगे। एक कौन सा आयोग है? एक बनाया अकाल आयोग। कौन सा आयोग बनाया? अकाल आयोग। एक याद रखेंगे कौन सा बनाया? एक बनाया आपका सिंचाई आयोग। कौन सा आयोग बनाया? सिंचाई आयोग। एक कौन सा बनाया? एक बनाया आपका पुलिस आयोग। कौन सा आयोग? पुलिस आयोग। और एक आपका बनाया विश्वविद्यालय आयोग। कौन सा आयोग है?
विश्वविद्यालय आयोग। तो ये चार आयोग याद रखेंगे। ये किसके समय में बनाए गए? ये बनाए गए आपके लॉर्ड कर्जन के समय में। लॉर्ड कर्जन के समय में बनाए गए। अकाल आयोग, अगर आपसे पूछा जाए कि अकाल आयोग का अध्यक्ष कौन था, अकाल आयोग का अध्यक्ष याद रखेंगे, इसका अध्यक्ष कौन था? इसका अध्यक्ष था मैकडोनाल्ड। कौन था इसका अध्यक्ष? मैकडोनाल्ड। सिंचाई आयोग आपसे पूछे कि सिंचाई आयोग का अध्यक्ष कौन था, इसमें आप याद रखेंगे मानक्रीप। कौन था सिंचाई आयोग का अध्यक्ष? मानक्रीप। आपसे पूछे पुलिस आयोग का अध्यक्ष कौन था, इनको पूछ लेते हैं सुमेलित करके, तो पुलिस आयोग का अध्यक्ष कौन था? एंड्रयू फ्रेजर। कौन था? एंड्रयू फ्रेजर। और आपसे पूछा जाए विश्वविद्यालय आयोग, विश्वविद्यालय आयोग का अगर आपसे पूछा जा रहा है कि अध्यक्ष कौन था विश्वविद्यालय आयोग का, विश्वविद्यालय आयोग का अध्यक्ष आप याद रखेंगे टॉमस रेले। कौन था आपका? टॉमस रेले। कौन था? टॉमस रेले। क्लियर हो गया। तो इनको याद रखेंगे, अकाल आयोग मैकडोनाल्ड अध्यक्ष है, सिंचाई आयोग मानक्रीप अध्यक्ष है, पुलिस आयोग एंड्रू फ्रेजर है, और विश्वविद्यालय आयोग कौन है? टॉमस रेले। तो ये सब आपके किसके समय के हैं? लॉर्ड कर्जन। आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन, तो बंगाल विभाजन के समय आपका वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन। बंगाल विभाजन किस वर्ष हुआ था? 1950। किस वर्ष हुआ आपका? 1950। क्लियर हो गया। सहायक संधि का जन्मदाता कौन है? लॉर्ड वेलेजली। आपसे पूछा है स्थायी, स्थानीय, आप पढ़ते हैं स्थानीय स्वशासन का जनक कौन है? Lord Ripon. क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कामागाटा मारू प्रकरण। एक कामागाटा मारू प्रकरण है। कामागाटा मारू प्रकरण किस वर्ष घटित हुआ? 1913, 1914, 1915, 1916। इनमें से आप बताएंगे कामागाटा मारू प्रकरण किस वर्ष घटित हुआ था? 1913, 1914, 1915, 1916। कामागाटा मारू ये क्या है? कामागाटा मारू एक जापानी जहाज था। क्या था आपका? जापानी जहाज था कामागाटा मारू, जिसे एक भारतीय व्यक्ति था, भारतीय व्यक्ति का नाम क्या था? गुरुदत्त सिंह। गुरुदत्त सिंह ने इसको किराए पर लिया। गुरुदत्त सिंह ने, गुरुदत्त सिंह ने इसको किराए पर लेकर के और हांगकांग से जो भारतीय व्यक्ति थे हांगकांग में जो निवास कर रहे थे, तो उन्होंने लेकर के कनाडा पहुंच गए। लेकिन कनाडा की सरकार ने भारतीय व्यक्तियों को जो सीधे भारत से नहीं आए उन्हें आपका वहां रोक दिया कि ये यहाँ पे आपका नहीं उतर सकते, कनाडा में प्रवेश नहीं कर सकते। फिर गुरुदत्त सिंह उस जहाज को लेकर के, उस शिप को लेकर के भारत में आया कोलकाता। कोलकाता में पहुंचने पर, तो कोलकाता में पहुंचने पर जो ब्रिटिश सरकार के आपके सैनिक थे और जो भारतीय व्यक्ति जो शिप में आपके थे, उन दोनों के बीच में झड़प हुई, जिसमें आपके 18 भारतीय व्यक्ति मारे गए। तो इसी को हम क्या बोलते हैं? कामागाटा मारू प्रकरण बोलते हैं। तो कामागाटा मारू प्रकरण आप याद रखेंगे 1914 में हुआ। कामागाटा मारू क्या था? एक जापानी जहाज था जिसे किसने किराए पर लिया था? गुरुदत्त सिंह ने आपका किराए पर लिया था। ये ध्यान रखेंगे इसमें। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट है, चंपारण सत्याग्रह का विरोध किस व्यक्ति ने किया था? चंपारण सत्याग्रह, ऑप्शन आपके राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, एन जी रंगा, राजकुमार शुक्ल। इनमें से आपको बताना है किसने किया था। बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएं। बताएंगे सभी चंपारण सत्याग्रह का विरोध किस व्यक्ति ने किया था, बताएं। इसमें ये चार ऑप्शन आपके सामने, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह और राजकुमार शुक्ल और एन जी रंगा। इनमें से आपको बताना है। तो चंपारण सत्याग्रह के बारे में देखते हैं पहले। चंपारण सत्याग्रह, तो चंपारण सत्याग्रह नील की खेती के विरोध के लिए आपका किया गया, नील की खेती का विरोध के लिए, नील की खेती का विरोध इसमें दर्ज किया गया। और जो नील की खेती थी आपकी चंपारण, बिहार में आपका एक जिला पड़ता है चंपारण, तो यहाँ पे कितने भूभाग पर की जाती थी? तीन बटे बीस भूभाग पर आपकी की जाती थी। तो इसी से मुक्ति दिलाने के लिए ये आपका चंपारण सत्याग्रह किया गया। चंपारण सत्याग्रह आपसे पूछा जाए ये किस वर्ष किया गया था? 1917 में किया गया था। 1917 में इसका जो आंदोलन करता थे वो कौन थे? तो उनका नाम आप याद रखेंगे, कौन थे? महात्मा गांधी। कौन थे आपके? महात्मा गांधी। कौन थे जी? आप याद रखेंगे महात्मा गांधी। कौन थे? महात्मा गांधी इसके आंदोलन करता थे। और महात्मा गांधी को चंपारण आंदोलन करने के लिए किस व्यक्ति ने आपका बुलाया था? इनका नाम भी याद रखेंगे, किसने बुलाया था? राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल चंपारण का एक किसान था और लखनऊ अधिवेशन में गांधी, गांधी जी मिले उनको 1916 में और गांधी जी को आमंत्रित किया, चंपारण आपको आना है और जो नील की खेती का विरोध है ये आपको दर्ज करना है। तो महात्मा गांधी राजकुमार शुक्ल के कहने पर चंपारण में आए और महात्मा गांधी ने चंपारण आंदोलन के दौरान भारत में पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग किया। किसका प्रयोग किया? सत्याग्रह का प्रयोग किया। इसी दौरान आप पढ़ते हैं, पहले नाम था केवल आपका मोहनदास करमचंद गांधी, तो आप पढ़ते हैं, लेकिन इसमें जो महात्मा की उपाधि है, महात्मा की उपाधि इसी आंदोलन के दौरान किस व्यक्ति ने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर। किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने इनको कौन सी उपाधि दी थी? महात्मा की उपाधि दी थी। किसको दी थी? गांधी जी को आपको दी थी महात्मा की उपाधि। याद रखेंगे किस आंदोलन के दौरान दी? चंपारण सत्याग्रह के आपके दौरान दी। लेकिन इसका जो विरोध है वो किस व्यक्ति ने किया था? इसमें आप आंसर याद रखेंगे एन जी रंगा। कौन है आपका आंसर? N G Ranga. Clear हुआ? आगे बढ़ते हैं, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह है, राजकुमार शुक्ल है, ये सब इस आंदोलन के दौरान गांधी जी के साथ थे, तो आंसर आपका याद रखना है एन जी रंगा। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा देश 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाता है? तो आपको नहीं मनाता है होगा ये आपका नहीं बनाता है। कौन सा देश है 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में नहीं बनाता है? आपको बताएं, तीन देश ऐसे हैं जिनका स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को होता है, एक देश ऐसा है जिसका आपका 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस नहीं होता। तो इसमें आप याद रखेंगे 15 अगस्त को, 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस आपका लिस्टेनटाइन में भी होता है, बहरीन का भी होता है, भारत का भी होता है, लेकिन जापान का नहीं होता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जापान। तो लिस्टेनटाइन आप याद रखेंगे 15 अगस्त, बहरीन 15 अगस्त और भारत क्या है आपका 15 अगस्त। तो इनका स्वतंत्रता दिवस आपके सबके कब बनाए जाते हैं? 15 अगस्त को बनाए जाते हैं। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट है, विलुप्त प्रजाति किसे घोषित किया जाता है? विलुप्त प्रजाति किसे घोषित किया जाता है? अपने प्राकृतिक आवास में, जो अपने प्राकृतिक आवास में, तो ऑप्शन है आपके 25 वर्षों से न देखा गया हो, 50 वर्षों से न देखा गया हो, 75 वर्षों से न देखा गया हो, 100 वर्षों से न देखा गया हो। तो आपको बताना विलुप्त किसे घोषित हम करेंगे जो अपने प्राकृतिक आवास में कितने वर्षों से न देखा गया हो। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका जो अपने प्राकृतिक आवास में 50 वर्षों से न देखा गया हो। जो आपके विलुप्त प्राणी है, विलुप्त प्राणी, विलुप्त प्राणी के लिए आपने पढ़ा होगा एक लिस्ट जारी की जाती है और इसे बोलते हैं red data, red data list. तो रेड डाटा जो आपकी सूची है या रेड डाटा लिस्ट, ये कौन सी संस्था जारी करती है? इस संस्था का नाम है आईयूसीएन। कौन सी संस्था आईयूसीएन के द्वारा जारी की जाती है? आईयूसीएन आप पढ़ते हैं international union conservation for nature. और आईयूसीएन का अगर आपसे पूछे कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ग्लैंड, और ग्लैंड कहाँ पड़ता है? ग्लैंड पड़ता है आपका स्विट्जरलैंड में। कहाँ पे पड़ता है जी? स्विट्जरलैंड में ग्लैंड पड़ता है। क्लियर हो गया। तो रेड डाटा लिस्ट आप याद रखें आईयूसीएन जारी करता है। और ये कहाँ पड़ता है? आईयूसीएन ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। तो रेड डाटा लिस्ट के माध्यम से ही आपका विलुप्त जो आपके प्रजाति होती है उनके संबंध में आपका ये घोषित किया जाता है। और विलुप्त किसे घोषित करेंगे? जो अपने प्राकृतिक आवास में 50 वर्षों से न देखा गया हो उसे क्या बोलेंगे? विलुप्त आपका श्रेणी में उसे रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। ऐशबाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, लुधियाना, भोपाल, दिल्ली। इनमें से आपको बताना है ऐशबाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है। ऐशबाग स्टेडियम, ऐशबाग आप याद रखेंगे ये कहाँ पर स्थित है, याद रखेंगे कहाँ पर आपका भोपाल में। आपसे पूछा जाए जी फिरोज शाह कोटला या कोटला फिरोज शाह आप पढ़ते हैं, कोटला फिरोज शाह, तो कोटला फिरोज शाह ये कहाँ पर है, या कोटला बोलते हैं कोटला फिरोज शाह ये कहाँ पर है, ये आपका दिल्ली में है। कोटला फिरोज शाह कहाँ पर है? दिल्ली में। आपसे पूछा जाएगा, आपसे इसी में पूछेंगे गुरु नानक स्टेडियम कहाँ पर है, गुरु नानक, गुरु नानक स्टेडियम अगर आपसे पूछ रहा है, गुरु नानक स्टेडियम याद रखेंगे कहाँ पर है, लुधियाना पंजाब में। आपसे पूछे Ekana, Ekana cricket stadium, Ekana cricket stadium, Ekana cricket stadium या इसी को बोलते हैं Atal Bihari Vajpayee stadium. Ekana cricket stadium कहाँ पर आपका? लखनऊ। इनको भी आप याद रखेंगे। इकाना पूछे तो लखनऊ है, गुरु नानक पूछे लुधियाना है, ऐशबाग स्टेडियम पूछे कहाँ पर आपका? भोपाल है, कोटला फिरोज शाह पूछे तो कहाँ पर आपका? दिल्ली। जवाहरलाल नेहरू भी पूछे आपका जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम कहाँ पर है, ये आपका कहाँ पर है? दिल्ली में। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का, शब्द का उल्लेख केवल एक ही बार प्रयोग किया गया और वह किस आपका आर्टिकल में मिलता है भारतीय संविधान में? बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएं किस में आपका उल्लेख मिलता है, बताएं इसमें से कौन सा आपका सही है। अनुच्छेद तीन में, अनुच्छेद चौहत्तर में, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, अनुच्छेद छिहत्तर में, इनमें से आपको बताना है किसमें उल्लेख मिलता है। तो मंत्रिमंडल जब आप राष्ट्रीय आपातकाल पढ़ते हैं तो राष्ट्रीय आपातकाल के समय आपने पढ़ा होगा, राष्ट्रीय आपातकाल आर्टिकल तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में दिया गया है, तो वहीं पे केवल एक बार मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख मिलता है, बाकी हर स्थान पर आपका मंत्रिपरिषद शब्द आपको मिलेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन। अनुच्छेद तीन सौ बावन में केवल एक बार मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख मिलता है, अन्य सभी स्थानों पर क्या मिलता है? मंत्रिपरिषद। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या होनी चाहिए। तो इसके सामने ऑप्शन है आपके सामने तीस, चालीस, पचास, साठ। तो लगभग कुल सदस्यों का आप मानते हैं कि कितना होना चाहिए? दस परसेंट होना चाहिए अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लगभग में, आपको याद रखना है। तो अविश्वास प्रस्ताव आप याद तीस, चालीस, पचास, साठ। तो आपसे पूछा जाए मंत्रिपरिषद के, तो आप लोकसभा में पढ़ते हैं, लोकसभा, ठीक है। तो लोकसभा में आपको याद रखना है कि मंत्रिपरिषद के खिलाफ अगर आपको अविश्वास प्रस्ताव लाना है तो आपको कितने सदस्य होने चाहिए अपने पास? तो पचास सदस्य आपके होने चाहिए। तो उसके बाद आपका अविश्वास प्रस्ताव पारित किया जा सकता है। नेक्स्ट आगे, नेक्स्ट लाइन से देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री को, तो प्रधानमंत्री को लोकसभा के द्वारा चुना जाता है, बताएंगे। संसद के द्वारा चुना जाता है, राष्ट्रपति के द्वारा चुना जाता है, या लोकसभा में बहुमत प्राप्त पार्टी द्वारा नामित किया जाता है। तो इनमें से आप बताएंगे प्रधानमंत्री को, बताएंगे सभी। तो आपको याद रखना है, जैसे प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री जैसे आपके नए लोकसभा चुनाव हुए, लोकसभा चुनाव में जिस पार्टी को बहुमत मिला, क्या है, जिस पार्टी को बहुमत मिला, पार्टी को बहुमत मिलने के बाद में उस कोई भी आपका एक व्यक्ति हो सकता है, उस व्यक्ति का जो नाम है वो आगे के लिए रखा जाएगा कि ये प्रधानमंत्री बनेंगे, लोकसभा में बहुमत के नेता के रूप में प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री की अगर आपसे पूछे कि नियुक्ति कौन करता है, नियुक्ति, नियुक्ति अगर आपसे पूछा जाए, नियुक्ति होती है प्रधानमंत्री की, तो नियुक्ति कौन करता है? नियुक्ति करता है आपका राष्ट्रपति। तो इसमें अगर ऑप्शन की बात करें तो आपको याद रखना है लोकसभा में बहुमत प्राप्त पार्टी द्वारा नामित किया जाता है, तो ये कौन होगा आपका प्रधानमंत्री, और उसके बाद में कौन नियुक्त करता है? नियुक्त करता है आपका राष्ट्रपति। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं है केंद्रीय मंत्री रह सकता है एक वर्ष के लिए, छह माह के लिए, तीन माह के लिए, एक माह के लिए। इनमें से आप बताएंगे कौन सा सही है। जो व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं है, संसद का मतलब है ना तो लोकसभा का सदस्य है ना ही राज्यसभा का सदस्य है, वो आपका मंत्री कितने दिन रह सकता है? तो आपको याद रखना है, तो मंत्री बनने के लिए या प्रधानमंत्री हो इस तरीके का कोई पद है तो अधिकतम वह कितने दिन के लिए, वो छः माह के लिए आपका मंत्री पद रह सकता है। अगर छः माह में लोकसभा राज्यसभा की सदस्यता ग्रहण अगर उसने नहीं की तो उसका जो मंत्री परिषद है वो उसका जो मंत्री पद है वो आपका चला जाएगा, वो केंद्रीय मंत्री नहीं रहेगा। तो आपको आंसर याद रखना है छः माह। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत के प्रधानमंत्रियों में से कौन अपने कार्यकाल के दौरान, कौन अपने कार्यकाल के कार्यकाल में संसद में कभी भी उपस्थित नहीं हुए थे? तो आपको बताना है अपने कार्यकाल में संसद में कभी भी उपस्थित नहीं हुए। ऑप्शन है अटल बिहारी वाजपेयी, ऑप्शन है आपका वीपी सिंह, ऑप्शन है चंद्रशेखर, ऑप्शन है चौधरी चरण सिंह। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा आपका सही है, बताएंगे सभी। अटल बिहारी वाजपेयी, वीपी सिंह, चंद्रशेखर या चौधरी चरण सिंह, कौन सा इसमें आपका सही होगा? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा चौधरी चरण सिंह। सही आंसर क्या होगा? चौधरी चरण सिंह इसका सही आंसर होगा। ये अपने कार्यकाल के दौरान, क्योंकि आपका कोई सत्र आयोजित नहीं हुआ इसलिए आपका इन्होंने प्रतिभाग नहीं किया। लगभग पाँच माह तक आपके जो भारत के प्रधानमंत्री रहे थे चौधरी चरण सिंह, तो आपको याद रखना है इसका सही आंसर क्या होगा, चौधरी चरण सिंह। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है गौतम धारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन में है आपके छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा। इनमें से आपको बताना है कौन सा सही है। गौतम धारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका झारखंड। कौन से राज्य में स्थित है? झारखंड राज्य में स्थित है। और झारखंड में कौन सी नदी पर स्थित है? नदी आप याद रखेंगे रारू नदी पर स्थित है। कौन सी नदी है? रारू नदी पर स्थित है। आपसे पूछा जाए भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात क्या है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात, तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात आप याद रखेंगे, सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? कुंचिकल। कौन सा जलप्रपात है? कुंचिकल जलप्रपात है। कौन सा जलप्रपात है? इसका नाम आप याद रखेंगे कुंचिकल जलप्रपात। कुंचिकल जलप्रपात कौन सी नदी पर? वरही नदी पर स्थित है। कौन से राज्य में है? राज्य आप याद रखेंगे, राज्य कौन सा है? कर्नाटक। वरही नदी पर कौन से राज्य में? कर्नाटक में स्थित है। विश्व का अगर आपसे पूछे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? एंजिल जलप्रपात। एंजिल जलप्रपात कौन सी नदी पर है? कैरो नदी पर स्थित है, कैरो नदी पर। और कौन से देश में स्थित है? देश भी आप याद रखेंगे, देश का नाम क्या है? वेनेजुएला। क्या नाम है आपका? वेनेजुएला। और एंजिल जलप्रपात अगर आपसे पूछ रहा है कितनी इसकी हाइट है? 979 मीटर इसकी हाइट है, 979 मीटर। और वही इसका अगर पूछ रहा है कुंचिकल की हाइट कितनी है? कुंचिकल की याद रखेंगे 455 मीटर इसकी हाइट है। कितनी है? 455 मीटर। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है?
चाबहार बंदरगाह स्थित है। आपको बताना है चाबहार बंदरगाह कौन से देश में स्थित है? इराक, ईरान, पाकिस्तान, श्रीलंका। इनमें से आप बताएं चाबहार बंदरगाह स्थित है इराक, ईरान, पाकिस्तान और श्रीलंका, इनमें से आपको बताना है। चाबहार आपसे पूछा है चाबहार बंदरगाह, तो चाबहार बंदरगाह आप याद रखेंगे कहाँ पर है, ये आपका स्थान याद रखेंगे कौन से देश में स्थित है? ईरान में। कहाँ पर है? ईरान देश में स्थित है आपका चाबहार बंदरगाह। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला आपको राज्य बताना है। तो इसमें ऑप्शन आपका बिहार, उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, इनमें से आप बताएंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला अगर आपसे पूछ रहा है कौन है? बिहार। और आपसे पूछे कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व क्या है? न्यूनतम जनसंख्या घनत्व, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जो आपका राज्य है, तो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला आप याद रखेंगे। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला आपका राज्य कौन सा है, इसका भी नाम याद रखेंगे। इसका नाम क्या है? इसका नाम है अरुणाचल प्रदेश। सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर आपसे पूछ रहा है, सर्वाधिक जनसंख्या क्या है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर आपसे पूछे तो सर्वाधिक जनसंख्या आप याद रखेंगे कौन सा है? उत्तर प्रदेश। आपसे पूछेंगे न्यूनतम जनसंख्या वाला कौन सा है जहां पे सबसे कम जनसंख्या है, न्यूनतम जनसंख्या, न्यूनतम जनसंख्या आप याद रखेंगे। न्यूनतम जनसंख्या वाला कौन सा आपका? सिक्किम। कौन है न्यूनतम जनसंख्या वाला? न्यूनतम जनसंख्या वाला कौन आपका? सिक्किम। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माया जनजाति निवास करती है। ऑप्शन में आपके सामने चार ऑप्शन है, कनाडा, मोरक्को, श्रीलंका, मैक्सिको। आपको बताना है माया जनजाति कहाँ पे आपके निवास करती है। बताएंगे सभी, कमेंट करके बताएंगे। माया जनजाति, माया जनजाति आपसे पूछा जा रहा है, माया जनजाति कहाँ पे निवास करती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका मैक्सिको। कहाँ पे निवास करती है? मैक्सिको में निवास करती है माया जनजाति। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुलेमान पर्वत श्रेणी स्थित है कहाँ पर है? मालदीव, म्यांमार, श्रीलंका, पाकिस्तान। इनको आपको बताना है कहाँ पर स्थित है सुलेमान पर्वत श्रेणी। सुलेमान आप याद रखेंगे, सुलेमान पर्वत श्रेणी ये कौन से देश में स्थित है, ये याद रखेंगे। देश का नाम क्या है? पाकिस्तान। क्लियर हो गया, सुलेमान पर्वत श्रेणी कहाँ पर आपका? पाकिस्तान। आगे बढ़ते हैं, पेरियार नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? ऑप्शन आपके शिवगिरी हिल्स है, अन्नामलाई हिल्स है, ब्रह्मगिरी हिल्स है, अरावली हिल्स है। इनमें से आपको बताना है कि कहाँ पर इसका आपका उद्गम स्थल है, कहाँ से निकलती है, बताएंगे सभी। पेरियार नदी, तो पेरियार नदी आपको बताना है, पेरियार नदी, पेरियार नदी ये कौन से राज्य में बहती है आपकी? राज्य का नाम याद रखेंगे, राज्य का नाम क्या है? केरल। कौन से राज्य में बहती है? केरल, केरल में बहती है। और ये कहाँ से निकलती है? ये निकलती है शिवगिरी हिल्स से।
कहाँ से निकलेगी ये? ये निकलेगी आपकी शिवगिरी हिल्स। कहाँ से निकलेगी? शिवगिरी हिल्स। और शिवगिरी हिल्स अगर आपसे पूछा जा रहा है शिवगिरी हिल्स कहाँ पर है, शिवगिरी हिल्स याद रखेंगे ये कहाँ पर आपका तमिलनाडु। तो शिवगिरी हिल्स तमिलनाडु से निकलती है। नदी का नाम क्या है? पेरियार। और इस तरीके से निकलते हुए आपकी कहाँ पे गिर जाती है? अरब सागर में गिर जाती है। कहाँ पे गिर जाएगी? अरब सागर में आपके गिर जाती है नदी। तो आपको याद रखना है, इसी पे एक आपका बांध है, बांध का नाम क्या है? इडुक्की बांध। कौन सा बांध है? इडुक्की बांध। ये आपका पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इडुक्की बांध, इडुक्की बांध कौन सी नदी पर स्थित है? इडुक्की बांध आप याद रखेंगे कौन सी नदी पर है? पेरियार नदी पर। कौन सी नदी आपकी? पेरियार नदी पर है इडुक्की बांध। और कौन से राज्य में स्थित है? राज्य का नाम याद रखेंगे, राज्य का नाम क्या है? केरल राज्य में स्थित है। केरल राज्य की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो याद रखेंगे पेरियार नदी को केरल राज्य की जीवन रेखा कहा जाता है। उसके बाद क्लियर हो गया। तो पेरियार नदी का उद्गम स्थल अगर आपसे पूछ रहा है तो आप याद रखेंगे आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका शिवगिरी हिल्स। और शिवगिरी हिल्स कहाँ पड़ता है आपका? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेट बॉल खेल की कुल अवधि कितनी होती है? चार सामने आपके ऑप्शन है, 45 मिनट, 60 मिनट, 75 मिनट, 90 मिनट। इनमें से आपको बताना है नेट बॉल खेल की कुल अवधि क्या होती है। 45, 60, 75 या 90, इनमें से बताएंगे, सभी कमेंट करके बताएं। नेट बॉल, नेट बॉल खेल की अवधि अगर आपसे पूछा जा रहा है कुल अवधि कितनी होती है, तो इसमें आप याद रखेंगे 60 मिनट। कितनी होती है आपकी? 60 मिनट की इसमें अवधि होती है नेट बॉल खेल की। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। अगर आपको मॉक टेस्ट अच्छा लगा हो तो एक बार आप चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। और आज के मॉक टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। लास्ट क्वेश्चन आपका क्या है? लास्ट क्वेश्चन है, बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? आपके सामने ऑप्शन है 6, 8, 9, 11। इनमें से आप बताएंगे बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। 6, 8, 9, 11, इनमें से बताएं। बेसबॉल में अगर आपसे पूछा है कि बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या, बेसबॉल में आप याद रखेंगे बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? 9। बेसबॉल में कितनी होती है खिलाड़ियों की संख्या? 9 संख्या आपकी होती है। क्लियर हो गया। तो ये आज का आपका मॉक टेस्ट था। अगर मॉक टेस्ट आपको अच्छा लगा हो तो एक बार चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और इसी के साथ मैं आपसे विदाई लेता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।